क्या कर रही है एक्जाम टाइम में जब मैं पढ़ने को कहती थी तब ये मंदिरों के चक्कर लगाती थी अब रिजल्ट आने का वक्त है तो तुलसी की चक्कर लगा रही है अच्छा सुनो तो जुबान पर ताला क्यों लगा हुआ है हलो जब तक रिजल्ट नहीं आजा तक लो टॉप वो क्यों तुड़ीज नहीं बोल सकती ना इसलिए पेड में मर्लिंग एस डिटी एए यहाँ तुमसे तो बात करने का कोई फाइदा ही नहीं है तुम्हारे पापा जिनों ने तुम्हें सिर्प चड़ा रखाया ना उन्हीं की खबर लेती हूँ कहा है वो बेटी तुम बिल्कुल भी फिक्र मत करना मैंने भगवान की 21 अगरबती जला कर आठी की है तुम फर्स क्लास से पास होगी पास होने तभी डाउट है फर्स क्लास की बाप कर रहे है बाप और बेटी दोनों एक जैसे ओ माई संग पुर्समोर धूप माक्स और ज्याद आएगे जरूर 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 एक भी दिन मैंने इस लड़की को पढ़ते हूँ नहीं देखा और नहीं कभी इसके हाथो में मैंने किताब देखी है तो ये पास कैसे हो जाएगे जैसे हर साल पास होती है वैसे ही है जरूर ये मैंच पिसे है अभी तो तुझे संभाले के लिए तेरे पापा खड़े है यहाँ पर एक देखाए कोई दूसा लड़का चब तिरी लगाम खीचेगा न, तब तुझे पता चलेगा पापा, देखू न, पापा ही को लड़का लेकर आएंगे जो पिरी लगाम खीचेगा देखेंगे, देखेंगे, वो तुम्हे फूलो का हार बताएगा या फिर लगाएगा खीचके पापा, हमें ममी की ज़रूरत है क्या? ऐसा क्या? नहीं ज़रूरत है अगर आप कहें तो मैट्री मुनी पर दूसरी ममी करें लो अरे नेकी और पूछ पूछ, वैसे भी एकी चेहरा देख देख के मैं बिलकुल पक चुका हूँ लाइफ में चेंज आएगे ओ, हलो, शेकल देखी है, अपनी दूसरी शादी करेंगे एई, तू, तू मेरी सौचन लाइगे जन्दा देना तरमशे, बहुत जन्दा, मेरा आप देना सलूपाएंगी लो, जीजा जी आ गए जीजा जी, नमस्ते मैया, आगे सब ठीत है ना हाँ है, सब ठीत है अब आप आगे है ना, शादी में रौनक आ जाएगे शाले साथ, हम तो शादी की रसमें होते ही यहां से चले जाएगे आप और आपकी बहनी आपक बसना चाले तो यारी कितनी अच्छी की है ना ना डद इंश्माली नाने जी, सो नाइस उसे, नमस्ते ओजी, ओगार, ये सारी समालना कितना मुश्किल होता है, ये नो Don't get exit so much Excite I know, ये क्या, तुम्हारी सारी तो ट्रैपिक सिग्नल की तरह हर दो मिनिट पे फिसल जाती है हाओ, अच्छे से बंधा करो Sorry, नाने जी, भोल गए थी आप कितनी प्यारी है I am so shy जो छुपाना चाहिए, वो तो छुपाती नी और मूँ छुपा कर भाग गए, stupid girl नाने जी, जूस ले लीची अरे, जूस मुश बलाने के लिए, मैं हूँ ना लुच को, जूस भीचे गई No, thank you, जूस भीचे, जूस भीचे Just tell me, where is our enemy? आप कहा है? दिख ने रही तो आगई जू ओ तो छुपानी इसमिस नानी! मैं तो छी एक हो, आप भी बहुत अच्छी होँगी और ये तो मसघे वैसे मैंने एक उर्थी-उर्थी खबस ही है विंड न्यूस नहीं, एर न्यूस प्रोसीड मैंने सुना है कि इस बार भी तुमने फर्स्ट क्लास से पास किया कौनी के लिए सेच्चुरी मारना कोई बड़ी बात नहीं मैंने इक इता के लिए फर्स्ट क्लास कोई बड़ी बात ही मैंने निशारी फर्स्ट आती हू रहने दो, किसमत अच्छी है और कुछ नहीं स्टमक बर्नी होगी ही क्योंकि ये तो सिर्फ पास होती है हलो, भले ही मैं सिर्फ पास होती हूँ पर मेरी पसंद हमेशा एंग नंबर की होती है मेरा होने वाला पती फॉर्ण में रहता है राज कुमारों जैसे शान है उसकी इसलिए मेरी शादी ते दूम धड़ाखे से हो रही है है ना रे हाँ समीका अब इतना भी क्या दिखावा करना पता है अपनी पोती के लिए में कैसा लड़का ढून कर लाओंगी जब उसकी एंट्री होगी ब्लास्ट होगा उसके आने पर भगवाल खुद बैंड़ाख जाओंगी वह बादलों पर लिखकर मेरी पोती पर लिखकर दूम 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 वह बादलों दूम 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 वह बादलों दूम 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 वह बादलों दूम वह बादलों दूम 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 करेंच अभिस्त podia करें हिसी have Рच क्रेंज करें कि अविस्ते विस्त है कि अविस्त गण वाई जैंना मद्ड बंडुी क्रद्थ सुनो भाई हमारा काम है हमें ही करना पड़ेगा चलो ठाओ उसे बात तो सही है कहां से आये हो बेटा तुम बंगलूरू से चाचा तुम शहर वाले हो फिर भी हमारे गाओं के लड़कों से अच्छा काम कैसे कर लेते हो चाचा पेड़ जाये कितना भी लंबा क्यों ना हो जड़े जमीन में ही होती है हम दुनिया में भले ही कहीं भी रहें जड़ तो ये मिट्टी ही है ला मिट्टी से प्यार करना मैंने अपने दादा से सीखा इंसानों से प्यार करना मैंने अपने बापा से सीखा और ये सारा का अच्छे से करना मैंने आप जैसे बड़ों से ही सिखाया चाचा बहुत अच्छे संस्कार है बेटा हमारी मदद के लिए शुक्रिया पूरी दुनिया में आप जहां भी देखो हर जगह मतलबी लोग ही मिलते हैं पर आप जैसे किसान जो पूरी जिन्दगी लोगों की सेवा करने में निकाल देते हैं आपके हाथ धरती मां को नमन करने के लिए ही उठने चाहिए आप मुझे बस आशिरवाद दीजिए चाचा मही मेरे लिए काफी है हमारा आशिरवाद तुम्हारे साथ है नमस ते है गए तो बड़ी अची चलापे हो और तूं पार बहुत हो थुआ है आपके इधागे एधाटिटुद देखो वो कितना हैंडसम है दादी हाई आरिहा हाई अंकल ये क्या हाई अंटी हाई तुम अकेले आये हो दामाजी कहाँ है यही तो है आरे वो रहा अपनी बंदी के सामने हीरोगिरी दिखा रहा है क्या अरे क्या हीरोगिरी दिखाऊंगा मैं अरे तुने मुझे आते हुए रास्ते में गाड़ी से धक्का दे दिया मैं चिला तरह आके रुख जा रुख जा रुख जा लेकिन तुने सुनाई नहीं देख मुझे कितनी चोट लगी है यार मैं क्या करूँ साज़ूर जी आप ही देखिए जब गिरा पर इतनी दोर से बस्तर लगा मुझे आप ही देखिए यहां पर जोट लगी है देखिए पापा कितनी चोट लगी है अंकल कम सगम आप तो देख लीजिया ना इसके तो मेरी सॉली इज़त की धच्छे ओड़ा दी पता नहीं कब सुच्छे लिगा मैं मैं चलिए आप अंदा चलिए शुच्छी नैना को बोलिए कि आकर मुझे बाम लगा दे आप अंदा तो चलिए भी आता हम अई अई आई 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 लीचे बढ़ाओ क्या हाँ क्या हाल होगा ना चार पूछी ना काभी पूछी मैं तुच्छे नहीं पूछ रहा हो हाँ समझ गया आगे बनो आया नाम तो सुना होगा ना बाट सुना क्यों फिपे मिने नाम का काकु बनाया यह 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 पर तुमने अपना नाम नहीं बता है सरसो का साख ओहो क्या किया रहे हो कुम वेजेटेरियन हो खाने के लिए वेज़िटेरियन हो, तो मैं तो सिर पे चड़े तो, खिलाना भी आता है मैं दूसरों के हाथों से खाना मुझे बहुत अचारता है मैंने किसी को बोलते वे सुना था कि मैं बिल्कुल पर लिदर जैसे डिखते हो जैसे कुछ ऐसा गाओं की लड़का इतनी आसानी से नहीं बढ़ती है बास अगर इस लड़की का बैंड नहीं बजाया तो मेरा नाम भी आर्या नहीं ओके बास वाँ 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 एई बहुत क्यूंचो अधिकन अच्छी लग रही है तू क्यों तितली बना हुए है अभर मेहमान आख हुए है ना उनने इचाए को पी देनी है या नहीं अड़ मोजे लगा तू उसे देखर तितली की तरह पड़पड़ा रहा न कैसी लगी वो, वो बनकर, चले हांसे, सही लग रहे थी यार, देखो, अगर तुम किसी हांसम लड़के से शादी करोगी न, तो जब देखो वो दूसी लड़कियों को देखेगा, और हम लोगों को उसके पीछे CID बनकर घुमना पड़ेगा, अगर किसी ठीटाक लड़के से से शादी करते हैं, तो उसकी रानी बनकर रहेंगे, और वो हमारे आगे पीछे, जोरू का गुलाम बनकर घुमेंगे, अरे वो देख, तेरा होने वाला पती किसी और के नेटवरक को फोलो कर रहा है, कुछ लड़किया पॉप सौंग की तरह होती है, जिने हम सुनकर भूल जिने सुनते सुनते भूल जाते हैं, लेकिन आपको तो हम कभी कभी सुनते हैं, अलका यागनी की तरह, पर याद हमेशा रहे जाती है, वो तो बहुत फ्लोट कर रहा है उससे, बोलो उससे बहुत में जाए, भाई, डायलोग सही से बोलो ना मेने, मुह बन कर और पीछे द अगर नहीं बताया तो मैं शादी नहीं करूंगा, हाँ? हुटी, मुझे क्या लेना तुम शादी करो या ना करो, मुझे कोई फरक नहीं पड़ता, समझे, लाया बडा अरे बाई उसको कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, भाई भाई, मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही है तुने मुझे भी अपने बीच में फसा कर रखा है सीधा जाकर खुदी बात कर ले न देख या, तू पूछेगा तो कोई कुछ नहीं कहेगा क्योंकि तू गूला है मैं पूछूँगा तो जूचे पड़ेंगे या सही बुला अगर मैना को ये बात पता चली था तो वो खुश हो जाएगी, शीविल अप्रिशियेट मी वो जुछ थाएग्ट आपको गाउं घुमना था, मैं जो आपको गाउं गुमना था, जा रहा हूं, चलना है क्या, हाँ चलते हैं, यहाँ डाल नहीं गलने वाली, चलो, हाँ चली, उपर की पाड़ी से देखेंगे, तो हमारा गाउ बहुत ही सुदर लता, रगो एक मिनट, यहाँ, दूला कोन है, मैं हूँ या तू है, तू है मेरे माई, तो सारे लोगों का ध्य तू दिखा ना, शोई और पाइसे, शोई और सेक्सी थाइस, बस कर या, अब तो शर्मा रही है, जिसने की शरम उसके भूटे करम, मेरे भाई, ध्यान रख, अटेंशन सीकिंग इस इंपाकुत, अचली, अगर शादी से पहले तूने अपनी ताकत नहीं दिखाई, तो शा अब फाइस थाइस थाइस, अचल मड़ी वड़ी है, अचल मटेश, अटो सेक्सी थाइस, कैसे है ere हृह हृह हृण जा कर शा है 하는데 य जा क्या फ्राइसे थाही जाए जाइक कपड़े पहन करने करने की उम्रह हमारी पल्स आपको समझ महिं आएभिए चैनल लीजे आप ओल्ड आप और शॉडूँज अपार्व शॉड्या ने अप्रोप्लम वावूळ। यूज्ए पर्पॉब्लम। यू लाइश पर काम करने वाला हूँ। नाइश पर काम करने वाला हूँ। यूजूड। झानल। फॉजूड। थैनल। अकेले में एक्सिसाइज सिखाने के लिए नौचे लेट्स डू उश्ट सी वजे बाद मैं मिल्ला कराटे कुंफू सब एक ही बार में सिखा दूँगी ओके बस कहीं का जलो दोके बस पर मैंने क्या किया मैं यहाँ पर आपको अपना गाउं दिखाने के लिए ले आए था लेकिन आप तो ट्रेक्टर चलाते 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 इतनी दूर निकला है इतनी दूर निकला है डादू अरे कौन है रे वो रंगा दादा है जलो यह रंगा दादा एक किसान है लेकिन बात क्या है हम किसानों को तो इसी तरह मरना है इसी तरह मरना हर चीज का हाल नहीं है दोस्त मेरे पास कुछ पैसे है यह लीजे दादा जी यह रखिए मैं आपका सारा कर्स चुका दूगा रहने दे बेटारे आप रख लीजे दादा जी अरे भाईया आप इस साल तो इनका कर्स चुका देंगे लेकिन अगले साल फिर से बारिश नहीं हुई तो यहां लटकने के सिवा कोई चारा नहीं बचेगा इंगे पास इस परेशान का कोई और हल तो पानी हां भीया जब हमें बारिश के पानी से फर्क नहीं पड़ेगा जब इन खेतों में नदी का पानी आ जाएगा हमारी परेशानी भी दूर हो जाएगी अगर हमें भरपूर पानी मिले तो हम सान में दो बार फसल उगा सकते हैं तो फेर हमें लो लेने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी कि सान सारा कर्ज अपनी कमाई से चुका देगे वाँ भगवाई ए चल उठा उठीए रंगादादा आप किस्मत वाले हैं जो भगवाई ने आपकी जान बचा ले भगवाई यह आपके पैसे है चलते हैं भगवाई अरे क्या हो यह तुम्हें साडि पहनते वे देख रहे थे तुम परदा बन करके साड़ी नहीं पहन सकती ती बिल्कुल सही ढकन कुला रहेगा तो विल्दी की क्या कलती है बेशरम कही किया बेशरमी की सावी हादों और दोल्सक्षित इडिएध। बेबी ने मैं क्या भी भोला बन रहा था। बाद में मिलना मुझे, चल और दूदमाश। तुमसे दुद बाद में मुझे चक्कर क्या है कुछ समिझ में ही आ रहा है! पर टाइम तो बता है यह नहीं भाइया हाँ बोलो खाना तियार है अभी आया इस पूटो नहीं किछ रखा रहे है है बहुत अच्छे है तो दिखाना अज्य वाली दॉटो अच्छे है वी गूटो दोता है तीन साल की थी तब की पूटो यह वाले देख समें तो कितनी खुपसुरी पहले लिए अची हैंदा वरी नाइस है लुपसुरी अची है ना जा बहुत लेख सब्सक्राइब कर ने अची है कर दो हाललललललललललललललल आँ यह यह पर बस होटे करना आँपशा नहीं है वाहा, हाथ में ताजे लड्डू और खुद बासी लड्डू क्या बोला? बासी लड्डू और क्या? एक, लो, पुझे तासी लड्डू गीता, लड्डू खाएगी? तुझे भी? हाँ, तुभी खा ले, ये ले, चल कब से मेरे तिल को घुरी जा रहा है? तुझे, तीन बार उसे मेरा तिल देखा जैसे को तैसा क्या मतलब? हम भी उसे छुपकर नहाते हुए देखें क्या तुझे, शर्म हाया है या नहीं? लड़का इतना हैंसम है, इसलिए मैंने बोला ठीक है, तोई बोल, करना क्या है? अपने लड़कों से कहेंगे, उसे अच्छा सबक सिखा हजार उपए लगेंगे? ठीक है, भगरा कौन है? आरिया मिश्किल है क्यो? भूल जाओ आरिया को, उससे पंगा लिया तो हमारी बेंड बजा देगा जाने दो, करते तो पांच हजार उपए लेती यहां सो रहा है, अभी मज़ा आएगा तो इस वक्त यहां क्या कर रहा है? ब्रो मुझे मेरे कमरे में नीद नहीं आ रही थी, मैं यहां तेरे पास सो जाओं क्या? नहीं, तु मेरे साथ नहीं सो सकता, पूरी रात यहां आँए टांगे मारते फिरता है ठीके, तु यहां सोजा, मैं तेरे कमरे में जाके सोता हूँ ठांक्स यहार आजा, मेरे साथ सोजा भाई चुपकर, सोजा ठीक, जिसका मुटा का हुआ है ना वही है, जाओ ठीके, तम जाओ ठीके, तम जाओ आज क्यो रहे हो, बहुत आवाज आ रही है नाचो, नाचो वैसे, मैं उससे डल क्यो रही थी लगता है इनोने उसे माह लही ए, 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 काम दिया था, वो भी मन लगा कर नहीं किया यही सरकारी काम है, जो मन लगा की करेंगे हमारी गलती नहीं है तो? देखने वाले की देखने वाले की? इसने हमें गलत बंदों बताया, तो हमारी क्या गलती है? किसे देखकर आई थी तू? किसे देखा था? मैंने तो ध्यान से देखा था अच्छा सुनो, इस बार गलती नहीं होनी चाहिए सुन, इस बार गलती नहीं होनी चाहिए ए इस बार गउटी नहीं हो मिशाई है तो यहां है यह भाई भाई अबे तो फिर से आ गया थोड़ा उदर हो जाए मैं यहीं सो जाओंगा मुझे अकले सोने में ड़ब जा प्लीज भाई ठीक है सोजा दुबारा वहां मत आना सल सोजा तू भी यही सोजा ना अच्छा ना केला ही सोजाओंगा क्या सिर्दाद है यार वो देख वहां सो रहा है वो ठीक है आप जाईए अगर हिम्माद है तो मुझे सामने आकर बारू ना अगर मुझे गुसा गया ना तुन बहुत रहूंगा तीन दिन तक नहीं उठेगा आप और क्या किया रहे हो दो भी कितरा दो दिया उसे आपने अगर दिया उसे सीधा बाबा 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 इस रहा मुझे भी जल्दी करो न यह क्या सा वो तो सही सलामत गूम रहा है अगर माथे इक बोली किछ गढ़ी दोहे हो जा उसे मेरे सामने जाकर मारो ओड़ा हमस्या इस हो लोड़ा एयो कॉठ जो आसे को हुठ जो जो एज है मेरी भी मुझे तो दाल में कुछ काला लग रहा है दाल काली नहीं है सार माक स्थाम स्पेशल डूटी पर में निकलो स्पेशल डूटी कहां सीखा तुमने महंदी लगा ना अची है ना सूपर गीता कम हीर आओ सिट डाओ सिट डाओ क्या हो अधादी सी कितनी अची लगा यह ना इस तुमने लगवाले ने रुक लगवाले महंदी लगाओ इसे अरे लगाओ यह दिक क्यों नहीं रहा है दिक नहीं रहा है क्या अभी भी नहीं दिखा आओ सिट गाओ सिट यह वो फैन बंद करनो सीदी हवा आरे है महंदी कराव हो रही है स्वारी प्लीज झाल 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 झा आज का दिन, आज के दिन का कब से इतजार था मुझे आज आया है तो तकलीफ हो रहे है हलो हलो क्या है ये सब अंकल, बेटी की शादी आपने खुशी-खुशी कर दी और अब आप लोग बच्चों की तरह रोते जा रहे हैं मैंने इसे अपने हाथों से बाला है पैसे कैसे विदा कर दो क्या अंकल, आंटी भी तो अपना घर छोड़के आई थी आपकी ममी भी तो घर छोड़के आई थी ये मत सोचिए कि आपके बेटी दूर जा रही है तो आपका रिष्टा तोट जाएगा ये सिर्फ इस घर से दूर जा रही है आप लोगों के दिल से नहीं पती के घर में चावल के बरतन को गिरा कर अंदर जाते हुए हर लड़की के मन में एक अजीब सा डर होता है अंकल और इसलिए मुझे लगता है माबाप को उसके अंदर एक आत्म विश्वास भर के भिज़ना चाहिए उसे आशिरवाद देना चाहिए कि वो जिस घर में जा रही है महां हस्ते हस्ते चली जाए बल्कि उन्हें उसे ये समझाना चाहिए कि सहनशील का सबसे बड़ा गुण आपकी हिम्मत उसके लिए सबसे बड़ा तौफा होगी आपका आशिरवाद ही इसके परिवार में सुख लाएगा हमेशा खुश रहना बेली बच्ची सुपब बिल्कुल सही कहा तुमने बेटा भले ही तुम हमसे उम्र में छोटे हो पर तुम्हारी बातों ने हमारे दिल को जीत लिया शब्दी नहीं बचे यह ऐसा पल होता है जब शादी का घर एकदम कुमसमसा हो जाता है पर तुमने हम जैसे मादा पिता को आज हमारी जिम्मेदारियों का एहसास करा दिया है मुझे गर्व है तुम्हारे मादा पिता पर जिनोंने तुम्हें ऐसे संसकार दिये तुम कहां से हो बेटा मैंगलूरू सर यह रहा मेरा कार्ट ओ, NK Constructions सुना है मैंने हमेशा खुश रहो भाया जी जब से आप गाउं गये हैं तब से साहब को देखिये नपी ही रहे हैं एई, भारे आप पहले तुमने कभी नहीं पी फिर आप क्यों पी रहे हो देखिये डाड, मैंने आपको पॉमिशन दी थी सिर्फ एक पैक पीने की आपको कहा था लाइट ड्रिंकिंग करना तो आप ताइट होके बैठ गया हैं वो, तुम घर पर नहीं थे तो मैं अखेला पड़ गया था इसलिए पेक पर पेक पीता चला गया ठीक है, लो नहीं पियो I love you I love you myself तुम्हारे अलवा, मेरा और कोई नहीं है और आपके बिना, मैं भी कुछ नहीं है अब ये नाटक बन कीजिए मैं आ गया हूना, इसकी क्या जरूरत है बिलकुल नहीं, नहीं पियोंगा ठीक है, तो आप सो जाएंगे, चलिए अब बिलकुल नहीं है सर, कवनेंट नहीं हाईवे और एरपोर्ट के टेंडर के लिए खबर वजवाई है इन दोनों प्रोजेक्ट्स में से एरपोर्ट का प्रोजेक्ट बहता रहा सा नो, नो, I think हाईवे इस बेटर प्रोजेक्ट क्योंकि उसमें हमें एक्स्पिरियेंस भी है यह हमार ले एक नया चालेंज होगा अगर हमें एरपोर्ट प्रोजेक्ट मेंता है तो हमारी कंपनी प्रोफाइल से इसको फाइदा होगा पर हाईवे में ज्यादा प्रोफित है यह दोन्नों दो प्रोफित इन एरपोर्ट हाँ बिलकुल आई सपोर पार अएरपोर्ट सर्थ यह दो सर्थ यह दो आई आई प्रोफित बहतर है सर्थ मी तू मी तू सर्थ डिशिए इस यह जोड़ प्लीज टेक अगर इंकोड़ बाबाहट.com इसको बाबाबाहट.com डिशिए प्रोचे कर रहे हैं कि हाई वे प्रजेक्ट बहतर है या एरपोर्ट आपका क्या कहना है सर्थ डैन यह सर बट डैन क्यों चुर्वो करनाटक में केसार है, तुगा भद्रा है और एक है अहां लिंगन मक्य हालमती, हारंगी, हेमावती, कोदसली, वानिविलास सागर, शांती सागर, वसल सागर, रिनुका सागर हरित्रा, राजालक्षमनकोडा, कन्वा, कद्रा, भद्रा, सुपा टोटल, वहाँ सत्रा मेजर डैम्स है, पर हमारी कमपनी ये डैम बनाएं इसलिए, मैं सोच रहा हूँ कि हम गवर्मेंट को एक प्रपोजल भेज़ें जब ही रणी आम बड़े बड़े inवेंटर्स की बात करते हैं, तो हवाई जहां साटलाइट और बिजली इंवेंट करने वालों की बात होती है लेगिन मेरा मानना है, सबसे बड़ा इंवेंशन और उसे इंवेंट करने वाला किसान और उसकी बशल है The farmer is the first scientist. अगर इनसान का पेटी नहीं भरा होगा, तो invention कैसे करेगा? पर हमारी कमपी को, इस प्रोजेक्ट से कौन फ़ाइदा नहीً होगा? हाँ, मैं समझता हूं, वम बिजनेस कर रहें, और पैसा कमाना हमारा मकसद है. पर हम हर बिजनेस से सिर्फ पैसा कमाने के बारे में नहीं सोच सकते हर इनसान जो खाना कहा रहा है वो उन किसानों का करजदार है अगर किसान ने खेती करना छोड़ दिया थो हम लोग जिन्दा नहीं मचेंगे अगर आजकल हम देखें तो किसान का हल म्यूजियम में नज़र पानी मिलेगा अगर पानी है तो फसल है फसल है तो किसान भी है और अगर किसान है तो देश है मेरे पास इससे रिलेटेट सारे डॉकिमन्स रेड़ी है अगर उसे रोकने के लिए मैं अपनी पावर का इस्तेवाल करूंगा मीडिया वाले हंगा तो ये मामला तुम ही सम्भालो फीग है ये रहा मेरा विजर्टिंग कार्ड इसी रूम में आराम से बैटकर सड़के और विल्डिंग्स बनाने की मज़ा आए जिस जगे पर हम केमिकल फैक्टरी बनाना चाहते थे तुम उस जगे पर किसानों की हालत सुधारने के लिए डैम बनाना चाहते मेरे अंदर जरा भी शराफत और सहन चीलता नहीं है अगर तुम मुझसे बुड़े तो तुम्हें मार पीट के हाउस्पिटल पहुँचाने के बारे में नहीं सोचूंगा सीधा तुम्हें यमलो पहुँचाने गा थोड़ा बहुँच डर लगा की नहीं लगा टेक केर कौन है भे तुम्हे जिसे तुने कार्ड दिया उन्हें का विसिटिंग कार्ड उन्हें जब कोई किसी राज दर्बार में आकर राजा को धमका कर चला जाए और राजा उसे इस बात की सजाना दे तो समझ जाना चाहिए कि राजा के राज जी की रक्षा करने के लिए उस राजा का एक यूवराज भी हो सकता है कि राजा सकता है तेरा बाप कोई हीरो है क्या? हर बेटे के लिए उसका पिता उसका हीरो होता है और हर बेटा अपने पिता के लिए हीरो होता है मुझे तेरी आखो में डर नसर आ रहा है टेक केर अगर मेरी बात नहीं मानी तो बहुत मारूंगी मा, मैं ये नहीं करूंगी मैं तेरे पापा की तरह तेरी हर बात नहीं मानने वाली तुझे बैंगलूरू में ही रहना होगा और होस्टल में रहकर पढ़ाई करनी होगी पापा लक्ष्मी क्या कराबी है जी के में बताईए ये बच्षी भी तो पिछले दो सालों से अपने माता पिता से दूर होसल में रह रही है न और सुन अगर तु बिना वजय यहां वहां शहर में घूमी न तो तेरी टाउंगे तोड़ दूगी लक्ष्मी जब तक इसका मन यहां नहीं लग जाता तब तक हम कुछ दिन पैंगलोरों में ही रह लें आप जाएगे यहां से आपकी वज़े से यह इतने भी गड़ गई है ऐसी बात नहीं है मा जी मा पापा प्लीज मुझे अपने साथ ले चलिए मा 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 हेलो हेलो हुष अजय है! हम इसा? हम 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 क्या हुआ कछी? मेरा इश हेर में विलकुल मनगा रहा नहीं कॉलेज में और नहीं हॉस्टिल में मैं घर वापस जाना चाहती हूँ शुरू शुरू में सबको ऐसा लगता है पर धीरे धीरे आदत हो जाती है चल चल के सोते हैं तुम जाओ, मैं आती हूँ आर्या क्या सोच रहे हो बेटा कुछ नहीं पापा, बस वो डाम प्रोचेक के बारे में सोच रहा था इतना मत सोचा करो बेटा एंज्वाइव और लाइफ इस पार्टी डाइम मैं पापा, मैंने लाइफ में पार्टी वाटी बहुत कर ली आपको नहीं लगता कि आप थोड़ा सीरियस हो जाना चाहिए ठीक है आप जाने दू वैसे तुम तो शादी में गए थे ना ए पापा, ए अरे, अरे, रुको सुनो तो सही, वहाँ कोई लड़की वाड़का भी नहीं रही पापा, सही टाइम पर बता दूँगा टाइम? हाँ मैंने अपनी पूरी जिंदगी बस काम करने में निकाल दी और इस पीच तुम सारे बच्चे कब बड़े होगे मुझे पता भी नहीं चला इस बात का मुझे कुई दुक नहीं क्योंकि मुझे अच्छी तरह पता था कि जो मैंने जी पाया वो जिंदगी मेरा बेटा जरूर जीएगा अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि तुमने अपनी जिंदगी जी ली है हर किसी की जिंदगी में अपनी खुशियां होती और अपने कम भी होते हैं लेकिन बेटा मैंने जिंदगी की जो खुशियां मिस की चाहूंगा उन्हें तुम जी हो पापा हर पिता अपने बेटे से हमेशा कहता है कि पढ़ो और काम करो लेकिन एक आप हैं कि मुझे जिंदगी जीने के लिए कह रहे हैं पापा यॉर तु बॉल्स पेस्ट फादर यॉर यॉर बॉल्स पेस्थिंदगी क्यू बे शादी होगए तो, दोस्त को भूल गया हैं बहुत मजे कर रहा हैं काहे के मजे, तुझे क्या मता मेरी हमद्ट कैसे है बाइया? ठीक हू बाभी, थैंक यू वैसे आप कैसे रहा है, ठीक हूँ, जी रही हूँ इनकी क्रिपासे, कितनी छूटी है यह, या सुनना, मुझे तेरी एक हेल्प चाहिए थी, है, तु बोलना क्या चाहिए, मैं अपनी जान दे दूँगा तेरे लिए, हाँ, जान नहीं चाहिए, बस गिता का बावर चाहिए, अब सॉरी, यह लो, अभी तो तु मेरे लिए जान देने वाला था ना, ओए, तु मेरे बीवी को जानता नहीं है, वो दिखती बंदी है, लेकिन अंदर से एक दम बंदा है, क्या, मतलब मैं उसके सुभाव की बात कर रहा था, बहुत बड़ी गुंडी है वो, यह मत भूल कि तु मर्द है, यार, मर्द, अबे, जब से शादी हुई है, तब से मैं भूली किया हूँ कि मैं मर्द हूँ, अबे, क्या बोल रहा है, कम ओ, बी अ मैन, भारी आवाज में उसके ओपर चिला, कहा आप जाएगी वो, सच्छी, हाँ, आजमा के देख, कुशिश करता हूँ, ए, सुनो, क्या है, यही कुछ ने, चलाट, जा यहां से, तुझे यहां पर किस ने बुलाया, ए, नहे न, हाँ बोलो, मुझे गीता का नमबर दो, किसलिए, उसकी कॉलर रोटून मुझे चेक करनी है, तुमें इससे क्या, तुम बस नमबर दो, ठीक है, तु अंदूर अकर अगर मुझे पहले पता होता ना तो पहले सी भारी आवाद में बात करता हूं से, यह वेटा तो गया अजकाम से, तोई, गियुमी हर नंबर तुम्हे शादी में मेरे साथ रोमांस करना चाहिए था पर तुम दूसी लड़कियों के साथ फ्लर्ट कर रहे थे फ्लर्ट वो क्या होता है बेबी अच्छा चूठे मकार कहीं के उससा नंबर चाहिए दू नंबर बेबी नंबर में अपने लिए नहीं भाई के लिए मांगा किया अच्छा भाईया आपने इंसे नंबर मांगा किया नहीं तो अरे ब्रो कहां चले नंबर मिला क्या मिला तो दे न अच्छा हो या शेक में ब्रो उसने मुझे ऐसे पीसा जैसे मिक्सी में केला पीस थे कोई बाती है यार बीवी ने माला है ना उसका हाथ पनता है तुझके मैं किसी को नहीं बताऊंगा ए उसका नंबर देना यार पीस उसने मुझे कई दिनों तक पीटा तेरी वज़े से आज भी पीटा किया भाड में जा तू अबे वहां मैं जा वहां तेरी बीवी है यार नंबर देना पीस नहीं मिल सकता समझा क्या करूं मैं यहां तो मेरा बिलकुल मन नहीं लग रहा है आरिया को कॉल करूं क्या है यहां नहीं मैं नहीं मैंने पीस यार अलो कॉन है तू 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 किया है तू तू किया है यहां चारू वो कॉन है यह लीना तुम्हारा ही नम्मर है यह तू तू में पून किया है यह मैं हूँ आज तू में बेरी याद कैसे आगई यह वो मुझे तू मेरे चोटी सी है अखी कर सकता हूं आज तू कंटे रूं को मैं प्लाइट पकड़ करा अदया हूं ने ने यए ऐसा रही मत करना मतलग मैं बैंगलूरू में भूलगे शुक्र है कि तू मोज़े भूल गई होगी शुक्र है कि तुम्हारे पास मेरा नंबर था मैंने तो एक्सपेक्टी नहीं किया था कि हम इस तरह मिलेंगे तुमने मुझे फोन किया था ना हेल्प करने के लिए क्या बात है बाइक हाँ बाइक तुम्हारे पस कार लेए कार चाहिए तुम कहीं जाना चाहती हो क्या तो भाइप पर चलते हैं न करा यह यह तो बात ही नहीं कर रही है या अच्छा कॉलेज में सब ठीक तो है न किसी रिश्टतार के ग़ंपर रुकियो क्या अच्छा तो पीजी में रुकियोई हो वो मतलब हॉस्टिल में रुकी हुई हो अरे तुम नहीं कुछ बोलो ना मैं अकेला ही कबसे बखबख किये जा रहा हूँ लोग सोचेंगे मैं टपोरी हूँ टपोरी मतलब चलो शुकर है कि मुझ तो खोला सवाल बूजने के लिए इस हैं टपोरी मतलब मैं हूँ ओ अच्छा हूँ सुनो हम दोनों आटो में चल सकते हैं हूँ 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 मैंने लोगों को पीछे बैट कर बहुत कुछ करते हुए देखा है पर तुम दोनों तो इतनम चुपचाप बैटे हूँ शायद गाना अच्छा नहीं लग रहा है कमान एंजॉए दे मिल्जीक या वाँ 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 बैटे जी क्या गाना चला है सुपब आई लव यू थैंक यू थैंक यू थैंक यू मैडम इसमें गुस्टा वाली क्या बात है गुस्टा इस पर गुस्टा भी न करूँ तो इस आटर में बैटे ही नहीं चाहेगा चल बाँ ए ए गीता अब जाओ या रुको ना कल सुबा तस बज़े हो सिरके पहला आजाना लगता है लड़कियों को टाइंक पर आना आता ही नहीं है मुझे तो दस बज़े आने को प्ता है और खुद अभी तक गायब है मेरे साथ खेल रहा है तू रोक एक मिनट अब मैं समझ गया तू पक्का चीटियों की रानी होगी तभी लड़के से इतना दूर भाग रही है अगर मेरा गैस सही है तो तुम्हारा नाम गीता ही होगा बाइ चलो अच्छा है तुम हस भी सकता अब चले हेलो मैडम ये आटो और बस का चक्कर रोज रोज नहीं चलेगा और इस बाइक को मीलो खीच खीच कर मैं अपनी टांगे नहीं तुड़वा सकता प्लीज बैट जाओ अक्सिडेंट भी हो जाए मैं ब्रेक नहीं लगाओंगा मदर प्रॉमिस अगर मुझे ब्रेक लगाना पड़े तुम्हें पहले ही बता दूँगा इतना तो भरोसा करो यार फ्रेंड हाँ फ्रेंड अउल्ली फ्रेंड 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 चलो मान तो गई तुम तो ऐसे डरी हो जैसे बच्चे पहली बार जूले पर बैठने से डरते हैं लोग देखेंगे तो सोचेंगे मैं तुम्हें किड्नाप कर रहा हूँ देखो मैं तुम्हें एक इंच भी टच नहीं करूँगा प्लीज आराम से बैट जाओ पहले तो उसने भाव ही नहीं दिया फिर उसने कहा फ्रेंड बाद में बनेगी गल्फिन और आखिर में बनेगी वाइफ फिर होगी जंड लाइफ यार तो कुछ भी बखवास करते हैं अबे तु इन बीवियों को जानता नहीं है अगर माननो खाते हुए मुँ में बाल आ गया अगर मैं पीम बन गया माँ तो ये शादी का सिया पाई बैंड करा दूगा बस चुप करा पीवियों के बार में ऐसा मत बोल लड़किया ही घर को रौशन करती है तुने वो गाना नहीं सुना क्या लड़किया ही घर का असलीची राज कितनी देर से बहुत टाइम हो गया तुससे अच्छा तो दूस्त हो ये नहीं सकता थैंक्यू देंक्यू देंक्यू चलता मोँ ख्याल रखना थैंक्यू बाई-बाई-बेस्टो लग आते रहना बेबी बोलो बेबी सुरो देखो तो आसमान कितना अच्छा लग रहा है अच्छा कहा हम किसानों के लिए हमारे खेट ही हमारी जिन्दगी है जो डैम आप यहां बनवा रहे हैं उससे हमारे जिन्दगी फिर से रौशन हो जाएगी आप हमारी जिन्दगी में भगवान मन कर आए हम आपके अर्सान मन है यह आप कैसी बाते कर रही है यह तो मेरा फर्ज है आपकी तरक्की होगी तो मुझे खुशी होगी मैंने डिसाइड किया है यह पूरा डैम प्रजेक्ट मेरा बेटा रगू देखेगा काम उस मिनिस्टर का काम था लेकिन आज से मेरा काम है तू प्लैन बनाए जल्दे ऐसे अचानक कैसे आना हुआ आने से पहले फोन भी नहीं किया बस बेटी से मिलने कमन हुआ तो आ गया कुछ खास नहीं आप एक बार चरके फैक्टरी देख लेते तो अच्छा होता तुम हो ना फैक्टरी समालने के लिए जीवा जी साम मंदर ले चलो ठीक है साम पर मंदर क्यो गीता को फोन किया था वो वही है मैं उसे जरा सर्प्राइज देना चाहता हूँ साप जी कौनसे मंदर जाना है आरे जो रास्ते में है अरे ये तुन्हें क्या किया जीवा साप जी सॉरी साप जी क्या किया तुन्हे दिखता नहीं गाड़ी ठोटी तेरा क्या मतला में आंदा हूँ अब ये तेरा गर नहीं स़ाख है और इसा देखता निया क्या आई में। अन्या грacemľ करे कि शोगे धाता है? अरे सुनू, तुम कहा ही आरे, मैं अभी आता हूँ ए, ए, ए जीवा, बस, चलो दर, चलो, राही बत रो, जीवा, ए जीवा, जीवा, जीवा नहीं, मैं बात कर रहा हूँ जीवा लवी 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 वे इजान के आरे, मैं बात कर रहा है आया, इतो अदो नुना शिर्गरो आप आप बस बस दो अप एप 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 आप दो तुम्हें पता है नुचे सब बिर्कुल पस दूई पिर भी क्या सॉरी, फोन दो मुझ़े, फो टो ऑप देदे हो या नहीं फोट दो म्जे पास बता ना पीछात दो, फोटोस दिलीट करे दो अजय को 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 अजय क क्रूस fixes अघारब कर दोंग खमें ढुलका तोंगे रखागाग कि आपव आप जीघड़ जीघड़ तो टोसी को पितुती जब एक प्लेंग जीड़ियों जाप नगीं जीड़ियों जीड़ियों प्लेंगे शीड़ियों जीड़ियों कि अखिज कर दे हो! कर दो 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 झाल गीता गीता तुम घबराओ मत इस दर्की को कुछ नहीं होगा इसकी फिक्रतों मत करो तुम जाओ जाकर उन्राक्षासों को खतां करो झाल प्लतुब्स झानल बलाज अग नग झाल कर दो कर दो कर दो जब रावन ने सीदा कुछ हुआ था तफिराम वहा नहीं थे इसी लिए उस दिन रावन जिंदा मच गया रही है वराज पूरे सीदा कु राव के साम नहीं थे बस रुक जाओ धो के बास तो हो ही तो और क्या किसी के हग क्यारे भी बन जाओगे वाद्स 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 और किसी को नुचल कर देख भी थे ख्रश्यदाब वहाद्स थांक यूder वहाद्स फोन दो उठाले आस्टिल जाओ ठीक है हाई पापा क्या बात है पापा आज आप थोड़े डिस्टर्ब लग रहे हैं ऐसा कुछ नहीं पिटा पापा क्या बात है इस उज्वल आई यू शॉर बस काम की वजय से वक्त आने पर तुम्हे सब कुछ बता दूगा अच्छा राम मुझे बता रहा था कि तुमने दो दिनों से कुछ भी निखाया है ऐसे क्या बात हो गई बताओ तो बेटा कुछ नहीं पापा बस थोड़े सी ओफिस के टेंशन है आई शॉर यह भगवान हमें रोज खाना तो देता है पर बीवी यह फैसला करती है कि बिरियानी खानी है कि घास फूस इसलिए कभी भी बीवी को नाराज मत करना वाँ अगर इस किताब को पढ़ने के बाद मैं अपनी बीवी को कंट्रोल कर पाया ना तो मैं तुम्हें शेर की खाल वाला कोट तोहफे में दे दूँगा अपनी नाराज बीवी को मनाना कैसे है यह मेरे काम की चीज है अगर आप अच्छे से तयार होकर पर्फ्यूम्स लगाकर जाकर उसे गले लगाकर किस करोगे तो उसका गुस्सा छूम मंतर हो जाएगा वाह क्या आइडिया है अरे सुनो क्या है साब मालकीन का है अरे वो तो दो साल पहले ही मर गई न साब अच्छा सेलेरी मिल गई इसलिए तुम्हें मजाग सूज रहा है क्या मैं अपनी बीबी की बार में पूझना हूँ वो तो दो घंटे से घर में ही नहीं है ना कहा गई है चट पर मजाग मजाग करना जरा बन करो नहीं तो एक मिनिट मैं घर से बार निकाल दूँगा ए हस क्यों रही हो मैं तो पहले से इच बार हूँ ना साब पंच लंच टाइम पर आना बताता हूँ तुझे ते बेबी आज मैं तुम्हें एक प्यारा सा बेबी दूँगा बेबी बेबी पॉफ्यूम कैसा लगा अच्छे खुश्बू है ना इसकी तुम यहां हो तो फिर यह कौन है मुझे पता था कि तुम ही हो पता था उसके बाद भी गले लगाया मेरा वो मतलब नहीं था शादी में फेरे मेरे साथ लिये तुमने और मेरे गेर माजुदगी में यहां रुमाज करते पिटते हो बेबी चिल बेबी वट आ यू टॉकिंग मैं तो एकदम तरो ताजा 2,000 रुपे का नोट हूँ यह बैन हुए एक हजार के नोट को क्यो छूँँगा सही कहा न क्या बोलो क्या बोलो चलो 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 माजी आप यहां कैसे तेरे लिए खाना लाई हूँ बेटा अरे माजी इन सब क क्या ज़रूरत थी तुम किसानों की बूट का कितना खियाल रखते हो हम सब के लिए कितनी महनत कर रहे हो तो हम तुम्हे खाना नहीं खिला सकते क्या बिटा आरे तुछां को खिलाओम न गीता मेरी बात मान ले आर्या को पुन कर ले कर ले ना गीता आर्या गीता रोकियो रही हो तुम पापा किन्त बेटिक नहीं है क्या हो क्या वाई प्हाई जारा liberal ले प्हाई रे पुम कर ले याई भ्हाई र्हाईół्या लेliers घर्मार बार सके बात्वIES आया, कहां जा रहे हो तुम? मैं तो अपने घर जा रहा हूँ क्या? तुम साथ महीं आओगे? मैं आया तो शायद वो गलत सोच लेंगे तुम जाओ ना कुछ नहीं सोचेंगे वो तुम तुम मेरे दोस्त हो ना? फिर से इसका दोस्ती का राख शुरू हो गया बोलो? हाँ, दोस्त, दोस्त, सिर्दोस्त अच्छा चल निकल बेटा बाई पापा, ये सब कैसे हुआ? कुछ खास नहीं बेटा बस बीपी लो होने के वज़े से बेहोश हो गया था बेबी, डोन्ट फ्राइ, क्राइ, I know गीता हाँ, तुम्हें किसने बताया कि तुम्हारे पापा बीमार है? वो, दादी मुझे लगा डॉर्टल का खिला-खिला फेस देखकर इसके पापा एकदम ठीक हो जाएंगे इसलिए मैंने फोन कर दिया था लुक एट हिम, हाव शाइनिंग पर तुम्हाई कैसे? दीदी, क्या पूछ रही है? क्या फरक पढ़ता है कि वो कैसे आई हो? बस आ तो गई है न? पापा, आपने का था न, लो बीपी हुआ है ये कैसे हुआ? पिछले कुछ दिनों से जीजाजी बहुत परिशान है जब से बैंगलूरू से आये हैं तब से कुछ ठीक नहीं लग रहे क्या हुआ पापा? बताईए मुझे दरसल बिटा अब धरने की बात नहीं है भाई साथ थोड़ा ठक गए है कुछ दिन आराम करेंगे तो ठीक हो जाएंगे अरे तुम लोगों ने यहाँ भीड क्यों लगा रखिये? क्यों खड़े हो यहाँ पर? जाओ, जाकर अपना अपना काम करो ना, जाओ तु जिन्ता मत कर बिटा तु जा बिटा जा कि आराम कर कर दो है के हमाँ बिटा जाँ अपना कर दो कर दो जाँ प्लिटा जाँ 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 माम्मे, ब्रो, पताया तुशे ये सब, ब्रो, तू ये भी नहीं पूछे का कि ये सब कैसे हुआ, पत्नी हाए वे पर पती के साथ बाइप पिचा रहे थी और किर गए, बेचारी, कितनी चोट लगी होगी उसे, अरे उसे कुछ वहाओगा तो उसका पती उसे देख लेगा, तुम मुझे देखना भाई, मेरी आलब तो इस घर में खराब गाड़ी की तरह हो चुकी है, तू अभी भी नहीं पूछेगा कि ये सब कैसे हुआ, अगर मैंने पूछा तो तो अपनी इज़त बचाने के लिए जूट बोलेगा, कि बातरूम में गर गया है ना मैं तुझे सब सच बताऊंगा, तो बता, मेरी बीवी ने मुझे मारा, क्या बोल रहा यार, तेरी बीवी में इकनी ताकत आई कहां से, उसने अकेले नहीं मारा, उसने तो सिर्फ मेरा थोबडा भी गाड़ा है, अरे दिखा तो, मेरी नौकरानी ने मारा मुझे, इसने मैं तुझे अभी सबक सिखाता हूँ, भाबी, मैंने जुनाएं कि आपकी नौकरानी बहुत सुन्दर, या अपना पती बड़ लीजे, या आपकी नौकरानी, मेरे किताब, किताब कहां गई, यरी, कहां जा रही हो, बेंगलूरू जा रही हूँ, मैं और तुम्हारी पापा, तुम्हारी ये लड़का ढून रहे है, मैं उसी से शादी करूँगी, जो लड़का पापा को पसंद आएगा, वैसे एक बात कहूँ आपसे, आप अपने लिए भी एक लड़का ढून लूँ, बाइ, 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 तुम्हारे तो एक्जाम्स है न, हॉस्टल में पढ़ाई करने के बजाए, तु मुझे या मंदिल में क्यों लेकर आई हो, ओहो, इतना भी नहीं पता तुम्हे, एक्जाम में पास होने के लिए भगवान को तुम्हारी पढ़ेगा न, हाँ? बाइ, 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 जामॉड़ में इतना भी या उती, अ, हॉर अ, मुझे लिए, इतना भी वापिर। अब एक और मंदिर? बस ये आखरी है, चलो गीता, क्या हुआ? तुम ठक गई हो क्या? हां है, तुम रोग्यो रही है? इवीता, ये देखो, पुरे मन से भगवान को याद करो ये दिया बुझना नहीं चाहिए क्यों? तुम प्रार्टना तो करो, मैं बताता हूँ प्लेस भागवान, प्लूज ऑन् प्लेस, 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 प्लेस ऑरे, यह तो पुझ गया? इस बार तुमें पक्का फेल हो जाऊंगी अब एक बार फेर से भागवान की पराप्तनाओंग गरो से खिला के लंगई। अरे यह नहीं बुजा। सरस्वती डेवी की बूजा करने से कलाम साइंटिस नहीं बना। लक्षमी माता की बूजा करने से अंबानी इंर नहीं बना। मैं कुछ समझी नहीं। मैंने हाथों से इसे ढखा है, यह मेरी कोशिश है, और यह दिया बिना मुझे जलता रहा, यह मेरी कोशिश का एक फल है, थोड़ी बहुत कोशिश तो करनी पड़ेगी न, सब कुछ भगवान पर छोड़ देंगे, तो वो बेचारा कितना कुछ करेगा, हम बिना कोई कोशिश करें, भगवान पर सब को छोड़ दें, तो क्या भगवान भी हम वो चीज देगा, देखो गीता, तुम पढ़ाओ, जितना आता है उतने में एक्जाम लिख दो, फिर बाकी सब भगवान पर छोड़ दो, मुझे हास्टिल जाना है, लेकिन क्यों, जल्दी से हास्टिल ले चलो, क्या हुआ गीता, मैंने कुछ गलत कह दिया क्या, ओहो, मुझे, मुझे पढ़ाओ, कि अच्छिल गाथ ! कि अच्छिल लेगेश बास्टी के सकता है, लिस दॉस्टी के लिए यच्छियन लिए। तियुछ दोघ। और भॉगाओ, रहकी में विश्भन का सुबकिया थे लिए। छोग्में गीता है! मिस्टर शंकर कोर्ट ने नोटिस बेजाए आपको अरेस्ट किया जाता है इतने भोले बनने का नाटक मत करो इस जगा पर कैमिकल फैक्टरी बनाने के लिए तुमने इन किसानों की जमीन को हत्याने का प्लैन बनाया तुम्हारी ही कंपनी की साइन की हुई फाइल है मेरे पास जिसमें लिखाए कि यह जगा पर कैमिकल फैक्टरी बनेगी सेखिनिचर ये लग लिए चान बोज़कर ही तुमने गंदा माल इस्तेमाल किया डैम की दिवार को किराना तुमारी चाल थी तुमने किसानों की जिंदगी बरबाद कर दी है साब जी हमें लगा आप हमारे भगवान है आप हम सब की जिंदगी बचाने आये है इसलिए आप पर विश्वास करके ये सारी जमीन आपको दे दी एक बार भी हम नहीं सोचा लेकिन आप थे हमारे साथ धोखा किया है जेस मिल्टे की हमारे पुरवजों ने पूझा की जो जमीन हमें अपनी चान से में प्यारी आपने हमें पानी और हरी जमीन का सपना दिखाया आपने हमारे जिंदगी बरबाद की आप कभी सुखी नहीं रहोगे बरबाद हो जाओगे जैसे हम बरबाद हो रहे हैं तुम भी हो जाओगे तुम्हारा कभी बढा नहीं होगा आरे भुम्हारा कि है मारो से झाल, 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 झाल! झाल, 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 झाल! झाल, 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 झाल! झाल, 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 झा क्या किया इसमें? हेई, क्या किया इस उन्हें, सबस्थ बता? ये कुछ नहीं बोलेंगे सर, इन्होंने साप के साथ धोखा किया है, धोखे बाज है इनसान मैं आपको बताता हूं सच्छा ही क्या है, दरसल हुआ चाहिए बोल, क्या ये सच है? बोल, बता हूं सच्छ क्या है, पैसो के लादश में मुस्से गलती हो गई मैंने पुलिस और उस वकिल का साथ दिया, मुझे माफ कर दीजिए अरे पापी अगर पैसे ही कमाने है ना, तो मेरे पापापी बताता है पापा का बिजनस बहुत बड़ा है, सिर्फ किसानों की भलाई करने के लिए ताकि पूरे साल फसल उगाने में उन्हें पानी की कमी महसूस ना हो सिर्फ मेरे वादे को पूरा करने के लिए, मुझे एक भी सवाल किये बिना वो ये डाम बनाने के लिए तयार हो गए बिना प्रॉफिट की परवा किये, उन्हें अपना पैसा इसमें लगा है आप लोगों को बेघर होने से बचाने के लिए, आपकी खोई हुई जमीन की भरपाई करने के लिए जिस इनसान ने अपनी जमीन भी आपके नाम कर दी, वो महान इनसान मेरे पापा है और आप लोग इन्हें धोके बास कह रहे थे ना ये आप लोगों के साथ कभी धोका नहीं करेंगे, अरे ये तो आप के लिए अपनी जान भी दे देंगे चाहें ने कितनी भी बेज़दी बरदाश्ट क्यों न करनी पड़े, अपनी आखरी सास तक किसानों की भलाई के लिए काम करते रहेंगे अमीर होने के बावजूद मेहनत का मूल समझने वाले, देवता जैसे इनसान, मेरे पापा है एड़ोकेट को करनी को फोन करो, इन लीगल इशुद को वही हैंडल करेंगे हमारे जैसी कंपनीज के लिए इस तरह की लीगल प्रॉब्लम्स फेस करना तो आम बात है सर मेरा फोन दिसकनेक किया, अभी बताते हूँ हम इस तरह का डान प्रॉजेक्ट पहली बार बना रहे हैं पर हमने किसानों से उनकी जमीन लीगल ही खरी दी थी फिर समझ में नहीं आ रहा है कि उन्हें प्रॉब्लम क्या है मेरे ख्याल से इसके पीछे किसी मिनिस्टर का हख लगका है अभी हम राजनीती के बार में बात ना करें तो ही अच्छा है फिलाल हमारा द्यान इस बात किसा बना चाहिए हूँ कि हम अपने इस गाम को कैसे पुछ जोगी नहीं कि बात क्या है ये प्रोजेक्ट हमारी कंपनी के लिए बहुत प्रस्टीजिस है बहुत करते करते फोन कार दिया अभी बताती हूँ इस तरह का कोई डाम का प्रोजेक्ट हम लोग पहली बार ही बना रहे हैं पर हमें ये प्रोजेक्ट बहुत चल पुरा करना है आ रहे हो पापा, फोन उठा लूँ सॉरी, सॉरी क्या बात है? चिल्ला क्यों रहे हो तुम? अच्छा ठीक है, क्या बात? मैं होस्टल में हूँ, यहां आजाओ जल्दी आओ आने दोसे में बताती हूँ हाँ क्या है? अरे हलो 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 मैं हूँ बेटा पापा अब आगर तुम इस वक्त बिजी हो तो मैं बाद में फोन करूँ बात क्या है पापा? कुछ खास नहीं बेटा बात यह है कि हम तुम्हारी शादी अपने ही खास रिश्टेदार से करना चाहरे है मैंने तुमसे तुम्हारी राय पूछने के लिए फोन किया था कुछ बोल नहीं बेटा पापा शादी हाँ अगर तुम्हारी मर्जी हो तो ही पापा मुझे थोड़ा सोचने के लिए वक्त दीजे मैं आपको फोन करते हूँ ठीक है बेटा अच्छी बात है उसे थोड़ा सोचने के लिए वक्त चाहिए मैं उससे बात कर लूगा ठीक है भाई साब अच्छी बात है विशू क्या बात है इतने गुसे में क्यों पूछ रहे हो अब क्या कह दिया मैंने इतना ही पूछना हो क्यों बुलाया कुछ नहीं मैं पापा के साथ एक जरूरी मीटिंग में था उसे छोड़ कर आ रहा हूँ मैं अच्छा तो तुम्हारे पापा मुझसे जादा इंपोर्टन्ट हो गए ए क्या बखवास कर रही हो तुम्हारे पापा इंपोर्टन्ट हो सकते हैं मेरे पापा मेरे लिए इंपोर्टन्ट है देखो मेरे पापा के बार में कुछ मत बोलो तुम्हारे पापा अलग है मेरे पापा अलग है पागलो जैसी बाते करती हो तुम मैं पागलो जैसी बाते कर रही हूँ तुम मुझे पागल कह रहे हो ठीक है, भूल जा, मैं आ गया हूँ न, क्या बात है बोलो ऐसे ही ऐसे ही मतलब? ऐसे ही मतलब ऐसे ही तुमने मुझे बिना वज़े यहां बुलाया है क्या? अब बताओ न, बात क्या है? बात यह कि मैं घर जा रही हूँ क्यों? उरुने लड़का डूण लिया है इसलिए तो तुमने हां कह दिया क्यों? हां नहीं बोली चाहिए थी तुम हां कैसे कह सकती हो? अपने पापा की पसंद को मैं ना कैसे कर दू तुम कौन होते हैं मुझे यह बताने वाले कि मुझे क्या करना चाहिए? हां? मै कौन हूँ? जब तुम्हारा यहां कोई नहीं था तब तुम्हारा जिस ने साथ दिया था न वो हूँ मैं अपने दिल से पूछ कर देखो तुम्हें जहां कहीं जाना था तुम्हारा खायाल रखने जो आया था न जिसकी molto and ahead वो हूँ मैं सही कह रहे हूं, मैं कुछ नहीं हूं, हमारे बीच बस दोस्ती थी, और कुछ नहीं, देखो गीता, तुमको एक बच्ची नहीं हूं, मैं और तुम दोनों जानते हैं हमारे बीच क्या था, हम दोनों के बीच, क्या है बोलो, बताओ क्या है, तो क्या, हम दोस्त नहीं है, लो फिर से शुरू हो गया दोस्ती का नाटक, तुमने मुझे दोस्ती के नाम पे धोका दिया, तुम दोके बाज हो, यूरा चीटा! एई, इंसल्ट करोगी मेरी, मजाब उड़ाओगे मेरा, परिशान करना है मुझे? मुझे पता है, उस दिन जब बाइक पे मैंने तुम्हारे कंदे पर हाथ रखा था, और एक्जाम हाल के बाहर सब के सामने तुम्हें गले लगाया था, इसलिए तुम्हें यह बोल रहा हूँ ना? ठीक है रही हूँ ना मैं, ठीक? मुझे नहीं पता था कि तुम्हारी सोच अत्ती छोटी है बस, छोटी सोच मेरी नहीं, तुम्हारी है मेरे दिल में कुछ और और जबान पे कुछ और ऐसा नहीं है, मेरे दिल की बाद तुम अब सुनो मैं तुम से बहुत प्यार करना हूँ आई लव यू शौक लग या इतनी हैरान मत हो आई लव यू बोलने के बस दस सेकेंड बात मैं तुम से ये कह रहा हूँ कि मुझे तुम बिल्कुल पसंद नहीं हो येस, येस, आई हीट यू आई हीट यू क्योंकि जानती हो, तुम जैसी पागल रटी के साथ रहा ना तो मैं भी पागल हो जाऊँगा भगवान का शुक्र है कि मैं बज गया जो तुम से शादी करेगा ना जिन्दगी बर्बाद हो जाएगी उसकी ए, क्या कहा? बर्बाद? थे, तुम्हारी तरह कोई एरागेरा नहीं होगा बहुत खास होगा अचर? ठीक मेरे पापा मेरे शादी किसी राजकुमार से करेंगे देख दे, कि तुम कितना खुश रह पाती हो उस राजकुमार से साधी करके जितनी खुशी तुम्हे राजकुमारी बनाकर मैं देने वाला था उतना कोई और नहीं दे सकता तुम भी देख लो जोटी गीता रे शाधी के लिए हां कर दी है तू गल्दी कर रही है गुस्से में लिया हुआ फैसला कभी ठीक नहीं होता तो बात यह पच्टाएगी आर्या से अच्छा लडगा तुछे जिंदिगी में कभी नहीं मिलेगा गीता अपने इस एगो के चक्कर में तेरे दिल में चो आर्या के प्यार है उसे मत मार प्लीज गीता मच्चा यार गीता मैं अपने पापा की मर्जी से ही शाधी करूँगी उनकी खिलाफ नहीं गीता गीता आजा बेटा पापा आजा बेटा मैं ठाक कही हूँ थोड़ देर आराम कर लो अच्छे बात है जाओ सहाब आजा क्या हुआ आ आ रहा वो कौन है जाध्या हुआ जाध्या हुआ बाहिसा पापा, आर्या कोन है विटी, मेरा दोस्त है पापा, बिलकुल नहीं, उससे दोस्ती तोड़ दो, क्यों पापा, कुछ साल पहले, हम दोनों बहुत ही पक्के दोस्त हुआ करते थे, एक दूसरे में जान बस्ती थी, बहुत अच्छे शंकर, अभी तुमारी करियर की शुरुआत है, और तुम्हें सरकार से इतना बगा प्रजेक्ट मिला, कॉम्रेचिलेशन्स, हैंकी रंड़, मेरा दोन, इंजलीनियर बन गया, खा, खा, बिठाई, खा, मसब, बैंगलूरू छोड़ कर वापस आजा, मेरे पास पैसों की कोई कमी नहीं है, जो मेरा है, वो तेरा ही तो है, आजा, हम साथ में खुशी-खुशी रहेंगे, यार, मेरी जिन्दगी में, और मेरी पढ़ाई में, तुमने बहुत मदद की है, लेकिन अब अगर मैं कुछ नहीं बन भाया, तो मुझे लगेगा ये तुम्हारी बैसती है, इसलिए मुझे लगता है, कि मुझे कुछ दिनों के लिए, बैंगलूर में जाकर कोशिश करनी चाहिए, ए, बदमाश, काम के लिए रुक रहा है, या फिर कुछ और, अरे या, ऐसे कोई बाप नहीं है, देख रही हो न, मा, शे, तेरे लिए लड़की भी मैं ही डूड़ूँगा, और शादी भी मैं ही कराऊँगा, वादा कर, इधर तू मुझसे दूर जारा है, और उधर मेरी बेहन मीरा भी मुझसे दूर है, तो तू फिर से शुरू हो गया, देख रही न, भाबी, देखो, तुम दोनों बाई बेहन को, मैं भलत क्यों दूर करूँगा, मीरा मेडिकल की पढ़ाही करना चाहती थी, तो उसने तयार ठीकी, मेरिट लिस्ट में उसका नाम भी आया, मैंने उसे पढ़ने दिया, गलत क्या गिया, मैं बच्पन में वीरा के बागेर कभी नहीं रहा, क्योंकि तू बेंगलूरू में है, इसलिए तुछ पर विश्वास करके ही मैंने उसे बहा बेजा है, तू बिलकुल फिकर मत क उसके जिम्दारी मेरी है मेरा प्यार सच्चा है, और मैं तुम्हें बहुत चाहती हूँ, सच में, मैंने ये फैसला बिलकुल भी जल्दबाजी में नहीं किया, मैं सोच समझ कर ही तुम्हें ये बात बता रही हूँ मैं कल ही इस बारे में नरिसीमा से बात कर लेता हूँ माहिया को भी कुछ मैं बताना, मेरे एक्सान सोचानी दो, तुम्हें तो बताई है न, उन्हें कितनी जल्दी वुसा आ जाता है, अगर वो नहीं मानें, तो मेरी बढ़ाई मैं करवा देंगे, और मुझे सबदस्ती घर वापस लेता चले जाएंगे हम, चीक है, कल मैं किसी ज़रूरी काम से भैदरा बाच जा रहा हूँ वापस लोटने में कुछ दिन तो लग जाएंगे, अपना खयान रखना हूँ देर गाईश मान भव क्या हुआ, आज के दिन भी इतने उदास हैं मीरा की बहुत यादा रही है मुझे, उसके बिना हर देवार, बिल्कुल फीका लगता है पढ़ाई करने बाहर गई है तो आप इतने परेशान है, जब शादी करके चली जाएगी तो क्या हाल होगा आपका नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा क्या मतलब है आपका, शादी नहीं करवाएंगे उसकी करूंगा ना, बिल्कुल करूंगा पर उसके लिए अपने ही गाउं का, अपने ही आसपास का कोई अच्छा सा लड़का ढूड़ूंगा ताकि मीरा शादी के बाद भी मेरे पास इसी गाउं में रहे कहां से ढूड़ेंगे ऐसा लड़का आप क्यों हमारे गाउं में ऐसे लड़के नहीं है वहेश, तनका पूरी चाही तो यह मंदरी से काम किया कर यह कौन सा तरीका, अपने माली को लूटता है क्या आओ विश्वा, यह परवरी के अकाउंट्स की किताबे हैं आप ही देख लिजिए, इनका मन तो आज भी मीरा के ही पास है परिवर आप देख तो लेती माली किन तुमने चेक कर लिया ना विश्वा हाँ चेक कर लिया, तुम पर हमें पूरा भरोसा है जाओ, जी साफू मैं चलता हूँ जोटी, कौन है पॉन पर? मीरा, हाँ, बात करोवा मीरा, हाँ भया, मैं ही हूँ कैसे हैं आप सब? हम सब तो ठीक है, पर तू तो हमें बिल्कुल भोली ही गई किकने महीनी होना तुझे देखे परसों में तुस्से मिलने बैंगलोरू आ रहा हूँ अब मत आये भया, पर क्यू? फिलहार मैं बैंगलोरू में नहीं हूँ तो फिर? मैं बाहर क्याम्प में हूँ भया फिर तू हम सब से मिलने कब आएगी मीरा? क्याम्प की वचे से एक चिके से दूसरे चिके जाना पड़ता है भया पक्का नहीं बता पाऊंगी कि कब आऊंगी इसके खत्म होने में तीन-चार महीने और लग जाएंगे क्या कहा? तीन-चार महीने और? हाँ भया एक बार खत्म हो जाए तो मैं सीधा आपके पास घर ही आ जाओंगी भया अच्छा ठीक है फोन करके हाल चल बताती रहना छी भया नीरा मैंने रिपोर्ट्स पढ़ी तुम्हारी तीसरा महीना चल रहा है तुम्हें अमजमान लड़के का नाम अभी है डॉक्टर आपके परिवार के लिए अतियुत्तम सही है लग्शोरी क्या चल रहा है यहाँ? देखिए न मीरा की और इस लड़के की कुंडली बिलकुल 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 है तुम जाओ अब बस करो इस घर के लिए तुमने बहुत काम कर लिया अब कोई गलती होगी तो माफ कर देना कल से काम पर मताना बगवान के लिए मुझे ऐसा मत बोलिये साहब आप मुझे लात मार के बाहर निकाल दीजिए मैं फिर भी इस घर को छोड़ूँगा नहीं साहब अब बाई अच्छा होगा अगर आप जादी से पहले अगर एक बार मीरा से बात कर ले तो नहीं रे वो खलत होगा वो क्यों बाई जब नसीमा ने अपने पूरे परिवार के सामने आपको मीरा कापती घोशित कर दिया है तो परिजान ही गया है उसे पता भी नहीं चलेगा कि आप उसे मिले हो भाई भावी तो हसल में आई ही नहीं क्या मतलब इस वक्त हो हसल में नहीं तो का गई है का जा सकती है वो का गई होई है जाके देख आटो में को ना है हाँ हाँ मिया विश्वा तुम यहां केसे यह सब क्या है यह बात मेरे बैया को मत बताना विश्वा प्लीज मत बताना बैया रजिस्ट्रेशन कल सुबह दस बजे की यह कि उसके बारे में तुमने है विश्वा क्या हुआ बात क्या है साब जी मीरा हाँ मीरा शंकर शंकर मीरा मेरी बहन है वो ऐसा कोई काम नहीं करेगी जिससे मेरा शर्म से सर चुक जाए शंकर मेरा चिकरी दोस्त है वो मुझे चुखा नहीं देगा कभी नहीं इस परिवाद मेरे बहुत है सायन है साब जी मेरा शंकर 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 मीरा प्रेगनेंट है? मीरा आपको पता नहीं उसने शंकर से शादी कर ली है क्या सुन रहा हूं सुन रहा हूं मैं अपने किये हुए वादे को पूरा नहीं कर सका मुझे माफ कर दे विश्वा आप क्यों माफी मांग रहे हैं साब? आपके तो कुए खालती नहीं है चाहिए जो कुछ भी हो जाए मैं आपको छोड़ कर कहीं नहीं जाओगा मैं अभी भी आपसे कह रहा हूं मैं आपकी बेहन से शादी करूँगा ये तुम क्या कह रहे है विश्वा? अगर आप हाँ कहें तो मैं आपकी बेहन जोती से शादी करने के लिए बेगारूँ इसे कहते हैं सचा दोस्त क्या हमारा परिवार एक दोखे बाज के साथ रिष्टा रखेगा? अब इतक मैंने तेरी हर बात मानी है पर इस बार तुझे मेरी बात मानी होगी मेरी बात मान, तो उसे भोल जा गीता, क्या तो आरिया से प्यार करती है? अगर उससे प्यार करती है तो किसी और इनसान से शादी मत करना मेटा तुन्हें अभी हा कह दिया, पर सारी तयारिया हो जाने के बाद उन्हीं शर्मिता करके चली मत जाना सब के सामने उनका सिर चुक जाएगा गीता बस मा बचपन से उन्होंने मेरे लिए प्यार का एक महल बनाया और उस महल की मुझे राजकुमारी बना कर रखा उन्दूस राजकुमारी की सामने नौकर बने रहे मैंने पूरी जिन्दगी जिस चीज़ पर हाथ रखा वो मुझे ला कर दी उन्होंने हमेशा अपनी बेटी की खूशी में ही अपनी खूशी ढूंडी जिसके बास प्यार करने वाला इतना अच्छा पिता हो उन्हें मैं दोगा कैसे दे सकती हूँ और वो भी अपने प्यार के लिए मा वो मेरे पापा ही है जिनोंने मुझे तब से प्यार किया जब मैं शायद ठीक से पापा भूलना भी नहीं जानती थी में जीने का कोई मतलब नहीं अगर मैंने अपने पापा की दिल को चोट पहुचाए मैंने पहले भी कहा था आप भी कह रही हूँ मैं अपने पापा की पसंद के लड़के से ही शादिक करूँगी उसके अलावा किसी से नहीं करूँगी मा दादी अब हमेशा मुझे से कहती थी न कि मेरा पती एक राजकुमार होगा मैं को श्री राम की तरह है न वो सब जूट है कोई चंब से ही राजकुमार या श्री राम नहीं बनता है दादी वो श्री राम है या नहीं इस बात का पता चलेगा कि वो अपनी बीवी को कैसे रखता है जिंदगी में सरूरी नहीं हम जो चाहे वो हमें मिल जाए अपने प्यार करने वालों के लिए कुर्वानी देना ही शिंदगी है यार श्री राते हूं आपको गीता के बार में कैसे पता चला अर्या इतने सालों तक मैंने तुमसे एक बात चुपा कर रखी लेकिन अब उसे बताने का वक्त आ गया कर लेकिन अब गया गेता पहले जिसने हमें दोका दिया था ना आज उसने और उसके बेटे ने मिलकर किटनेप कर लिया है भाई साब कहां पर है वो बेखन आये कहां थो स१ाब निकल कियां, कि कम एड़े वड़े जो इस बस्किन अपड़े एड़ेए मेंरे जो एडिए में अवस्था प्रवार रहिए। कर दो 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 तौ कर दो कर दो कर दो झाल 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 क्या आप ठक गए आपको एक बात बताऊ आपकी बेटी गीता को मैंने किर्णाप नहीं किया आपको देख लीजे आपक्या नहीं थे ball आपको आपको बेख आपको पिएडिया क्यों गये, उन्होंने ये फैसला किया, और उन्हें सच का पता चल गया, आपको वो सच नहीं जानना, जो किसी को नहीं पता, इना प्यार सच्चा है, ये सच है कि मैं शंकर को बहुत चाहती हूं भया, शंकर? जी भया, इनका नाम और आपका नाम एकी है, शंकर, ठाक्टर शंकर बहिया, एकाउंट्स तो मैच ही नहीं हो रहे हैं, मुझे डर है कही हम पकड़े ना जाएं अदे रुक जा, मैं बताता हूं कि अकाउंट्स कैसे पराबर करने हैं, शादी के बाद भी मेरे पास इसी गाउं में हैं हमारे गाउं में ऐसे लड़के नहीं है, क्या रहे हैं, वहेश, तनका पूरी चाहिए तो इमानदरी से काम किया कर, अपने माली को लूटने चला ये कौनसे तरीका है, ये फरवरी के अकाउंट्स की किताबी हैं, विश्वा हमें तुम्हारे उपर पूरा बरुस है, जाओ क्या कहा, तीन चार महीने और, जी भईया, ठीक है मेरा, फोन करके हल चाल बताती रहना, जी भईया, मेरा, कॉंग्रिचुलेशन्स, अब क्या कहलेगे? मुझे ये बच्चा चाहिए हलो, हलो, मीरा है क्या? हाँ है, एक मिनिट उसे बलाती हूँ हलो, मैया, क्या हुआ, एकने दिनों तक तुम ने मुझे फोन ली किया? मैया, वो ऐसे ही, वैसे ही, सब ठेक तो है न? जी मैया, कोई परिशानी हो तो? मैया, आप आराम से काम ख़र्म करके आए, यहाँ सब कुछ ठीक है, ठीक है वो जरूर कुछ परिशानी में है, और मुझे से छुपा रही है भाई, ओपर का पैसा, कितना रखो मैं? कुछ भी हो जाए, मैं अपनी बहन की शादी बाहर वाले से नहीं करूगा तो बस देखता जा, पर आपको ऐसे लगशानी में बगल देंगा मिलकुल मिलेगा, मैं उसे ढूड़ के खोपरे की कवाई के पैसे हैं, गिन लीजे न मेरी बहन मीरा की शादी तुमसे होगी गले लगा मुझसे बहुत बड़ी गलती होगी मुझे पहले नर्सिमा से बात करनी चाहिए थी भाया पर अब ही तुम चुपरो मीरा तुम दुनों इसी वक्त मेरे साथ काहों चल रहे हो भाई, बावी दोजल में आई ही नहीं ए, देख तो आटा में कौन आया है विश्वा ये सब क्या है भगबान के लिए ये बात भाईया को मत बताने पर तेरे भाई ने तो तेरी शादी मेरे साथ तै की थी ना ची क्या बोल रहे हो तुम तुम्हारी शादी मुझ से हो रही है ए, हमारे घर के नौकर हो तुम मुझसे शादी करने का ख्यार तुम्हारे मन में आया भी क्या से मैं डॉक्टर शंकर से बहुत प्यार करती हूँ और उनसे मेरी शादी भी हो चुकी है Excuse me, रोकिये ब्लीज क्या हुआ शंकर? सर मीरा को अखेले लगेज पैक करने में परिशानी होगी मैं उसकी मदद कर देता हूँ Sorry शंकर, टेंशन में ये बात मैं भूल लिया हूँ कोई बात नहीं सर, मैं चला जाओंगा मेरे रास्ते में जो आएगा, मैं उससे खत्म कर दूँगा मीरा? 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 अरे बापे मीरा ये होस्टल की जाब यहीं भूल गई भाई होस्टल दरा बापच चलो आराम से मीरा? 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 झाल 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 बाई कोई आरा है चलो भागते हैं चलो मीरा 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 यह सब क्या है? किसे के यह सब? शंकर? मीरा क्या भाग मुझे मता? यह सब किस ने किया? विश्व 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 भाईया मेरा बच्चे को बच चाले ना भाईया मैं बचा लूँगा मीरा बचा लूँगा डॉक्तर जंदी प्रूटी पिस कि मैरा इक यह automate मैं क्या दूँ hurt माप करदेगा आ वो क्यों निकरेगा काऊ मैरा कुछ ने कगएững या भाग मुई माझ लिमा, मुई एख इस जो प्रवाराइज डाइज दॉडाइज दॉडाइज अज्टी दॉडाइज। सर्ष प्रवाइज। सुर्वी हम रहुं कर दो नहीं बचार पाए हमने बच्छे को बचानी के लिए एक लिए बच्छें किया है Seven months, premature baby Mira वाई पक्का मर गया होगा काफे प्रीड कती हो गया चलो यहां से चलते हैं एक्सिडेंट के बाद आप सड़क पर बेहुश मिले चार लोगों ने आपको हॉस्पिटल में एड्मिट किया इस बात को तफरीबन चार हपते हो चुके हैं अब चार हपते से ट्रांस कुमा में थे अब चार हपते हैं तब चार जापको यहां से बात किया एक्सिए तब चार हपते लोगों यहां से बात किया तब चार बेहुशन तो तो कभी आनात नहीं हीता पर अगर अब मैंने उसे सज बताया तो उसकी प्याही वित्वा हो जाएगी ये सच किसी को पताने चाहिए मेरे आशूं से तुम्हारी आखों में अगर आशू आते हैं तो आज के बाद में कभे ने दूँगा तेरे चेहरे पर मुझे हमेशा हसी दिपन चाहिए आज के बाद मैं तेरे नहीं जीओ बस याफ। आज के बाद में तेरे आते हैं तेरे नहीं एंड़ को जाएगी एफ बख़ अन्भाइन को चाना है प्राइन को चाना है जल किक बाहा है खो खोला खोला अगर कोई पास मिया तो मैं इसे मार दूगा मेरी बैटी को कुछ वाज़ा सारी गल्ती मेरी है मेरी है ए जंदर आजा कर नहीं होगा जल्ग जांकार जल्ग जांकार मैं इसे मार दूगा तेरी वज़ा से मैंने अपनी बेहन को अपनी आखों के सामने मरते हुए उसके पेट में पल रहे है बच्चे को मानने की हिम्मत तुझे कैसे होई जिसे अपने परिवार के साथ रहकर जिन्दगी की हर खोशिया जीनी चाहिए थी उसे तुने अनाथ बना दिया वो अपने भाई से माफी मानना चाहती थी सिर्थ तेरी वज़ा से नहीं मान पाई ही बहुत दर्द सहे उसने अपना बना बना ओुझे लुझे अवड़ार के लिए खुझे अवड़ार के लिए पाई है संच जो गलती उस वब की अब वही गलती, मैं दुबारा नहीं करना चाहता हूँ, तुमारी बेटी मैं यहाँ आपकी बेटी को भगाने नहीं आया था बस आपको यह बताने आया था, कि मेरे पापा धोके बास नहीं है, एक सच्छे दोस्त है शलिकर मैं यहाँ आपकी बास नहीं है को एक क्या है चूदेगा एक कुमारी मैं यहाँ थूँ, जुमारी िरowski